नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजीव अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम एक ऐसी बीमारी के बारे में बात कर रहे हैं जिसमें कि लोगों को पता नहीं चल पाता है कि उनको बेसिकली दिक्कत क्या है, क्योंकि उनके पेट में लगातार दर्द बना रहता है, उल्टी लगी रहती है और खाना खाने के बाद जो है उल्टी, जी मिचलाना ये सब होता है। दोस्तों, हम ये समझ लेते हैं कि हमको लीवर इन्फेक्शन हो गया है या पेट में कोई प्रॉब्लम है। बेसिकली उसके अलावा भी एक दिक्कत होती है जिसको हम बोलते हैं appendicitis. तो आज हम appendicitis पे पूरी चर्चा करेंगे कि appendicitis क्या होता है, इसे कितने प्रकार होता है, इसका Homoeopathic treatment क्या है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, appendicitis का मतलब ये है कि एक appendix होता है जो कि एक छोटी पतली ट्यूब के रूप में होता है, जिसका साइज जो है दो से तीन इंच लंबा होता है। ये जो है बड़ी आंत में जहाँ पर मल बनता है उसके पास ही ये जुड़ा हुआ होता है। और दोस्तों, यही appendix में जब सूजन और दर्द हो जाता है बहुत ज़्यादा तो हम इसको appendicitis कहते हैं। दोस्तों, ये दो प्रकार का होता है, एक्यूट appendicitis और क्रॉनिक appendicitis. तो हम बात करते हैं एक्यूट appendicitis की। दोस्तों, नाम से ही पता चला एक्यूट appendicitis, एक्यूट मीन्स तेज़ी से, यानी कि जो चीज़ बहुत तेज़ी के साथ विकसित हो जाती है, यानी कुछ घंटों और कुछ दिनों में ही विकसित हो जाती है, उसको हम एक्यूट बोलते हैं। यानी एक्यूट appendicitis में भी यही होता है कि जब appendix में सूजन, मवाद या इन्फेक्शन आ जाता है तो ये बहुत तेज़ी के साथ बढ़ने लगता है। दोस्तों, इसका पता बहुत आसानी से लगाया जा सकता है कि appendix में क्या होता है, या तो मल या कोई बैक्टीरिया इन्फेक्शन के कारण उसमें जो है प्रॉब्लम्स आने लगती हैं, सूजन होने लगती है और जो है दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। और इन्हीं कारणों से appendix में रुकावट आ जाती है और ये रुकावट का कारण बनती है। इसमें बैक्टीरिया बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं जिसकी वजह से वहाँ पर सेप्टिक कंडीशन आ जाती है। तो इसको दोस्तों एक्यूट appendicitis कहते हैं। दोस्तों, अब आता है क्रॉनिक appendicitis. दोस्तों, क्रॉनिक appendicitis में होता है ये जो appendix में सूजन या दर्द है वो धीरे-धीरे लंबे समय तक सूजन बनी रहती है और इसमें जो रुकावट्स आती है appendix में वो भी बहुत धीरे-धीरे काफ़ी दिनों के बाद पता चलता है। और इसके चारों तरफ जो रुकावट का कारण बनती है जिसकी वजह से सूजन धीरे-धीरे रहती है और यही सूजन लंबे समय तक बनी रहने की वजह से ही एक गंभीर बीमारी का रूप ले सकती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं appendix में लक्षण क्या-क्या होते हैं। दोस्तों, लक्षण में क्या होता है, ये नाभि के, के नीचे की साइड या नाभि के सीधे ऊपर की साइड पेट में दर्द करता है, दो की दाएं साइड में आके धीरे-धीरे निचले हिस्से में दर्द करता है, जो कि दर्द कभी-कभी बहुत तेज़ी के साथ होने लगता है। पहला सिम्टम तो ये हो गया। दूसरा ये होगा, पेशेंट को भूख कम लगेगी और अगर वो खाना खाता है तो उसके बाद में उसका जी मिचलाना और उल्टी होने स्वाभाविक रूप से होता ही होता है। अगला दोस्तों रहेगा बहुत तेज़ फीवर आएगा, यानी निन्यानवे से लेके एक सौ दो डिग्री फ़ारेनहाइट तक पेशेंट को फीवर रहता है और पेशाब में भी दिक्कत हो जाती है उसको। अगला रहेगा कि appendicitis में गैस के साथ साथ पेशेंट को या तो कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहेगी या उसको बहुत ज़्यादा लूज मोशंस आ सकते हैं। दोस्तों, ये होगा इंपॉर्टेंट सिम्टम जो कि appendicitis में होता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं Homoeopathic treatment की। दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी पहली वीडियो में बताया कि Homoeopathic treatment जो पेशेंट की टोटलिटी के आधार पे जो symptoms हम कलेक्ट करके उस आधार पे जो एक सिंगल मेडिसिन होगी वो मेडिसिन ही यूज की जाती है। अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट Homoeopathic मेडिसिन। दोस्तों, पहली मेडिसिन होगी वेप्टीशिया। दोस्तों, वेप्टीशिया की हम सीएम पोटेंसी लेंगे और ये सीएम सारे पेशेंट को देनी है। और ये देनी कब? जब पेशेंट को appendix की एक्यूट appendicitis होगा तो उस कंडीशन में बेप्टीसिया की सीएम पोटेंसी एक डोज देना है। दोस्तों अगली मेडिसिन होगी बेलाडोना। दोस्तों बेलाडोना 200 मिलेंगे, दिन में तीन बार देनी रहेगी, तीन से चार बूंद सुबह दोपहर शाम को। दोस्तों ये भी हमें एक्यूट केसेस में देनी है, यानी जिसको एक्यूट appendicitis, इस कंडीशन में पेशेंट जो है बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो जाएगा, बेचैन हो जाएगा और पेशेंट को फीवर रहेगा। फीवर के साथ साथ यानी बुखार के साथ साथ पेशेंट को पसीना बिल्कुल भी नहीं आएगा। अगर ये सिम्टम आ रहा है तो बेलाडोना की 200 मेडिसिन यूज करनी है। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन होगी ब्रायोनिया। दोस्तों ब्रायोनिया की टेन एम पोटेंसी देनी है और ये वीक में एक बार देनी है। दोस्तों ये कब देनी है? जब पेशेंट को जब चलता फिरता है तो उसको दर्द बहुत ज़्यादा होता है और जब ये रुक जाता है तो पेशेंट के दर्द में आराम मिल जाता है या लेट जाता है तो उसको आराम मिलता है। अगर ये कंडीशन है तो ब्रायोनिया की टेन एम पोटेंसी वीक में एक बार ही तीन से चार दिन देनी रहेंगी। दोस्तों अगर दर्द बहुत तेज़ हो रहा है तो उसके लिए एक मेडिसिन होगी डाइस्कोरिया। दोस्तों डाइस्कोरिया का मदर टिंचर हर दो घंटे पे देना है। आधे कप गर्म पानी में पंद्रह बूंद डाल के हर दो घंटे पे आपको पिलाना रहेगा। उससे क्या पेशेंट को जो छटपटाहट का जो बेचैनी का दर्द होगा उस दर्द में बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। दोस्तों अगर पेशेंट को appendix में पस फॉर्मेशन हो गया हो गया यानी कि सेप्टिक हो गया, बैक्टीरिया इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो गया, तो उस कंडीशन में इचिनेशिया की थ्री एक्स पावर और पायरोजिनम की थ्री एक्स पावर दोनों की दिन दिन में जो है तीन से चार बार मेडिसिन लेनी रहेंगी अगर बहुत ज़्यादा सेप्टिक कंडीशन हो गई है तो। दोस्तों अगली मेडिसिन होगी लैकेसिस थर्टी पोटेंसी में लेनी है। दोस्तों ये दिन में दो से तीन बूंद दिन में तीन से चार बार ले सकते हैं। दोस्तों ये उस पेशेंट को लेनी है जिसको दर्द तो बहुत ज़्यादा होगा और पेशेंट बेचैन भी होगा, उसके साथ साथ अगर उसको कपड़ा भी छू जाए, यानी कि कोई भी हल्की चीज़, कपड़ा या कोई भी आप अगर अगर हम फेदर लेते हैं अगर वो भी उसको टच करते हैं उस जगह पे तो उसको ऐसा लगता है दर्द बहुत तेज़ हो रहा है, यानी वो ओवर सेंसिटिव या हाइपर सेंसिटिव हो गया है। इस कंडीशन में लैकेसिस की थर्टी पोटेंसी मेडिसिन यूज किया जाएगा। तो अगली बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन नेट्रम सल्फ थर्टी पोटेंसी में लेनी। दोस्तों ये भी तीन से चार बूंद दिन में तीन बार लेनी रही। दोस्तों ये उस पेशेंट को देनी है जिसको एक्यूट पेन है या एक्यूट अटैक आया हुआ है और उसके साथ साथ अगर पेशेंट ने ऑपरेशन करा लिया है, ऑपरेशन कराने के बाद पेशेंट का दर्द और फीवर लगातार बना हुआ है तो उस कंडीशन में आफ्टर ऑपरेशन की कंडीशन में नेट्रम सल्फ की थर्टी पोटेंसी पेशेंट के लिए देना रहेगा। दोस्तों मेडिसिन ये कम से कम तीन से छः महीने आप यूज करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँगा। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।